अब समझते हैं कि भाई Set builder form में हमें किस तरीके से अपने सेट को लिख के दिखाना है। ठीक, Roster form में हमने समझ लिया। तो ये क्या है, ए, ए किसको रिप्रेजेंट कर रहा है हमें पता भाई, अगर ए कैपिटल में लिखा हुआ तो ये क्या दिखा रहा है भाई, ये एक कोई क्या है हमारा सेट है, यहाँ पे सेट है, इसको सेट बोलेंगे। यहाँ ए भी हो सकता है, कैप्स में बी भी हो सकता है, सी भी हो सकता है, डी भी हो सकता है। ठीक, और चाहे हमारा Roster form हो चाहे हमारी Set builder form हो, अगर हम किसी सेट को लिख रहे हैं तो क्या करली ब्रैकेट्स में लिखेंगे। तो ये क्या हुआ हमारे करली ब्रैकेट्स हुए। ठीक है सर, बिल्कुल क्लियर हुआ। और ये एक्स क्या है हमारा यहाँ पे, अगर हम एक्स की बात करें, अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे एक्स की, यहाँ पे एक्स क्या लिखा, क्या दिया हुआ, इसको आप लिख सकते हो भाई जो एक्स है ये रिप्रेजेंट कर रहा है सेट ए के एलिमेंट्स को। किसको, मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ represent element of element of set A. अभी आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक, और ये सेमी कोलन यहाँ पे क्या कर रहा है, इस सेमी कोलन को यहाँ पे ये क्या है, ये सेमी कोलन है, इसको हम रीड करते हैं सच that, such that करके हम इसको रीड करेंगे। ठीक, और क्या है, X is a vowel in the English alphabet. ये क्या हुआ भाई, ये हुआ आपका, इसको हम बोल सकते हैं, जो ये पोर्शन हुआ इसको हम बोलेंगे description, description of property of X. अभी आपको क्लियर नहीं होगा, मैं एक अपना एग्जांपल लेता हूं। ठीक, मैं दिखाऊंगा कि अपना डिस्क्रिप्शन मैं Set builder form में, ठीक है, आपको लिख के दिखाता हूं, आपको समझना है मैंने क्या लिखा। मैंने लिखा यहाँ पे कि लेट ए, सेट की बात हो रही है तो मुझे ए तो मानना ही पड़ेगा। ठीक, अपना डिस्क्रिप्शन देखो मैं किस तरीके से देता हूं। मैंने यहाँ पे लिखा Devinder Singh such that Devinder Singh is a chartered accountant. ध्यान से समझो इस चीज को। यहाँ पे क्या हुआ, मैंने devinder singh लिखा, फिर एक सेमी कोलन लगाया। सेमी कोलन से क्या हुआ, सेमी कोलन के बाद मैं एक स्टेटमेंट लिख रहा हूं, अपना क्या कर रहा हूं, डिस्क्रिप्शन लिख रहा हूं। तो क्या लिखा मैंने, Devinder Singh is a chartered accountant. तो क्या हुआ, जो हमारा ये आया, ठीक है, इसका ये क्या है, डिस्क्रिप्शन है। क्लियर हुआ? सेमीकोलन कर क्या रहा है यहाँ पे, पहले हमने डीएस लिखा, उसके बाद सेमीकोलन लिखा, उसके बाद क्या है, एक हमने उसकी प्रॉपर्टी लिखी। यहां पे आ जाओ, अब यहाँ पे हमें क्या था, सेट ए दिया हुआ था, क्या था, इधर है X such that X is a vowel in the English alphabet. Clear हुआ? <clears throat> X is a vowel in the English alphabet. अब समझो मेरी बात को, अगर मैं सेट ए को Roster form में लिखूं तो मैं इसको कैसे लिखूंगा? सेट ए को अगर मैं Roster form में लिखता हूं तो क्या आएगा? ए ई आई ओ यू, ठीक। अब जब मैंने इसको Set builder form में लिखा तो उसको क्या हुआ, एक कोडिंग लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया। मैंने बताया कि जो ये एक्स है, ठीक है, सेट ए के एलिमेंट्स हैं, तो एक्स क्या हुआ, यहां से अगर हम देखें तो एक्स क्या हुआ, एक्स क्या हुआ, एक्स हुए ये इसके एलिमेंट्स, सेट ए के एलिमेंट्स, ठीक। उसके बाद मैंने क्या सेमीकोलन लगाया, एक्स इज अ वोवल, ये क्या है, सारे वोवल्स हैं, X is a vowel in the English alphabet. उसके बाद इस एक्स का मैंने क्या किया, डिस्क्रिप्शन दिया। क्लियर हुआ? ये देखने में इतना कॉम्प्लिकेटेड लगता है, अगर आप इसको समझ लो तो कुछ भी नहीं है, ठीक। इसको नोट करो जल्दी, आप कर लिया नोट? कुछ एक आध प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस की, आपको और भी क्लियर होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। जैसे एग्जांपल है, इसमें कह रहा है भाई हमारे पास एक सेट ए है जो हमें दिया हुआ है ये, ठीक है, ये किस Roster form में दिया हुआ है, एक एक एलिमेंट ओपन करके दिया हुआ है, कह रहा है इसको भाई Set builder form में लिख के दिखाओ। अब यहाँ पे आपको क्लियर हुआ कैसे लिखना है। जब भी Set builder form की बात हो, सबसे पहले आपको देखना है कि यहाँ पे अगर नंबर्स दिए गए हैं तो उनका पैटर्न क्या है। जब तक आपको पैटर्न नहीं पता चलेगा आप Set builder form में उसको नहीं लिख सकते। अच्छा सर, आप पैटर्न कैसे पता चलेगा, वो भी बताते हैं कैसे पता चलेगा। सबसे पहले आप देखो यहाँ पे वन आ रहा है, फोर आ रहा है, नाइन आ रहा है, सिक्सटीन आ रहा है, ट्वेंटी फाइव, ये क्या आ रहा है? कुछ इस प्रकार से लग रहा है कि भाई अगर वन का हम स्क्वायर करते हैं तो वन आया, ठीक है, टू का हम स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास फोर आया, और अगर हम थ्री का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास क्या आया, नाइन आया, फोर का करते हैं तो सिक्सटीन आ रहा है, फाइव का किया तो ट्वेंटी फाइव आया, बिल्कुल ठीक। और उसके बाद क्या कह रहा है, इस तरीके से इन्फिनिटी तक चलता रहेगा। क्लियर? ये हमें क्या हुआ, यहाँ से हमें इसका पैटर्न मिल गया, ठीक है सर, पैटर्न मिल गया। अब पैटर्न मिलने के बाद अब हमें Set builder form में लिखना है। अभी हमने सीखा था कैसे लिखेंगे। सबसे पहले लिखो यहाँ पे भाई कोई सेट ए है, ठीक है, ए है, ए। यहाँ क्या लिखना है हमने, यहाँ पे लिखा सबसे पहले हमने एक्स, एक्स, ठीक, सच that, यहाँ पे क्या सेमीकोलन लगाया, क्लियर। इसके बाद हम इसकी लिखते हैं यहाँ पे प्रॉपर्टी को। प्रॉपर्टी को कैसे लिखोगे, प्रॉपर्टी लिखोगे आप इस तरीके से कि x is equal to, अगर आप देखो वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, ठीक। जब आपने पैटर्न देख लिया, आपको ये देखना है कि इसमें कौन सी पावर या तो फिर जो ये वन टू थ्री है, कौन सी वैल्यूज वेरी कर रही हैं और कौन सी क्या है कांस्टेंट है, कौन सी सेम है, फिक्स्ड है। हमने देखा भाई जो पावर है वो फिक्स है, वो टू आ रही है, नीचे वाली वैल्यूज जो है ये वन टू थ्री फोर फाइव ये क्या कर रही है, वेरी कर रही है। हम यहाँ पे इसको इस तरीके से लिख सकते हैं कि n N की पावर स्क्वायर, ये तो हर किसी में स्क्वायर है, ठीक है सर, लिख दिया। अब ये एन क्या है, आगे एन का एक काम करते हैं, एन का आगे डिस्क्रिप्शन लिख देते हैं। एन क्या है, एन बिलोंग्स टू एन, ठीक। अब मैंने इसको लिख दिया। अब कोई मुझसे ये नहीं पूछेगा सर आपने ये एन क्या लिखा, ये एन क्या है, ये क्या है, हमने पीछे पढ़ा था, सेट पढ़े थे, एन है नेचुरल नंबर्स का सेट, क्लियर, ठीक है। अब यहाँ पे हमने कोडिंग बनाई, क्या ये सही बनी? हमने बताया कि भाई x जो है is equal to N square के, एन जो है नेचुरल नंबर है। चलो चेक करते हैं ये ठीक बना कि नहीं बना। अब यहाँ पे एक काम करो, पहला नेचुरल नंबर क्या होता है, वन होता है सर, ठीक है, वन से वन का स्क्वायर रखो, क्या आया आपके पास, ये आया, ठीक। उसके बाद एक, एक काम करो, टू रखो, टू रखा, दूसरा नेचुरल नंबर हमारा टू होता है, फोर आया, ठीक है सर, बिल्कुल ठीक। उसके बाद आप थ्री रखो, ठीक है, थ्री रखा, क्या है, नाइन आया। इस तरह से रखते चलो। क्या आपके पास वन फोर नाइन ये वैल्यूज आ रही है, यही वैल्यूज आ रही है? हाँ सर बिल्कुल यही आ रही है। नेचुरल नंबर इन्फिनिटी तक चलेंगे, बिल्कुल चलेंगे, तो हमारी सीरीज भी कहां तक चल रही है, इन्फिनिटी तक जा रही है। क्लियर हुआ? तो हमने क्या किया इसको, ठीक है ना, जो Roster form था उसको हमने एक कोडिंग में लिखा, एक रूल बनाया इसका, इसको बोलते हैं रूल भी बोलते हैं Set builder form को, एक रूल फॉर्म में इसको लिखा, ठीक। तो उसको हमने जस्टिफाई करके भी देखा, हमारा बिल्कुल ठीक आ रहा है सॉल्यूशन। क्लियर हुआ? ठीक है भाई, इसे नोट करो। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। तो पहला स्टेप तो ये है कि आपको ये देखना है Roster form में लिखते टाइम, Set builder form में लिखते टाइम कि पैटर्न क्या बन रहा है, उसके बाद कौन सी वैल्यूज फिक्स हैं और कौन सी वेरिएबल है, फिर उसको इस तरीके का उसका एक रूल बना दो। क्लियर? अब ये एग्जांपल देखो क्या रहा है, राइट द सेट ए। अब ये क्या हुआ, ये हमें सेट ए दिया हुआ, इसके कुछ एलिमेंट है one by two, two by three, three by four, four by five, five by six, six by seven. इसको Set builder form में लिखना है, ये Roster form में हमें दिया हुआ है, ठीक है सर। अब इसको कैसे लिखेंगे, सबसे पहले इसका आपको क्या देखना है, फर्स्ट स्टेप इसका पैटर्न देखो। अगर हमने पैटर्न देखा, मैं देख रहा हूं अगर ऊपर वन है, अगर ऊपर वन दिया हुआ है, यहाँ पे देखें, अगर ऊपर वन है तो नीचे क्या है, टू है, एक बढ़ा हुआ दिया हुआ है, मतलब एक इंक्रीज हो रही है वैल्यू, ठीक है ना। अगर ऊपर टू है तो नीचे थ्री है, मतलब एक एक वैल्यू नीचे इंक्रीज होती चली जा रही है। क्लियर हुआ? ठीक है सर। तो इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं कि सेट है कोई ए सेट एक्स, ये क्या है एक्स, ये मैंने आपको समझाया हुआ था कि जो ये एक्स होता है, ये एक्स को किसको किसको रिप्रेजेंट कर रहा होता है, एक्स रिप्रेजेंट कर रहा होता है इन सभी वैल्यूज को। क्लियर? ठीक। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, ये एक्स किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इन सभी वैल्यूज को। एक्स सच दैट, अब मैंने बताया भाई एक्स है क्या, x such that x is equal to, मैं लिख सकता हूं ऊपर क्या one two three four five six आ रहा है, ठीक है, एन, नीचे क्या आया मेरा, एक वैल्यू इंक्रीज होकर आ रही है, ठीक है, तो मैं एन प्लस वन लिख सकता हूं, ठीक सर, क्लियर। अब यहाँ पे क्या है, ये one two three four five six के नेचुरल नंबर्स हैं, बिल्कुल, तो मैं लिख सकता हूँ n belongs to natural numbers, हो गया सॉल्यूशन। अभी इसमें एक मिस्टेक है, आप बताओ क्या मिस्टेक है इसके अंदर, मिस्टेक है अभी भी। ये कह रहा है भाई एन जो है बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर, ठीक है भाई, ऊपर भी हमने कुछ ऐसे ही बनाया था, ठीक है सर, वैसे ही बन रहा है। अब आप वैल्यू पुट करके देख लो, अगर आप वन की वैल्यू पुट करते हो, नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होते हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा, वन बाय टू आ जाएगा। अगर आप टू की वैल्यू रखते हो तो टू बाय थ्री आ जाएगा, ठीक है जी। तो एन क्या कर दिया मैंने, बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर कर दिया, और नेचुरल नंबर क्या है, इन्फिनिटी तक चले जाते हैं। अब तो मैं यहाँ पे इसका मतलब हुआ इन्फिनिटी तक जा रहे हैं, तो मतलब मैं एन तो सेवन भी रख सकता हूँ, ठीक है, एन सेवन रख के देखो तो क्या आया, सेवन बाई एट आएगा। हाँ सर, क्या ये सेवन बाई एट इस सेट में लाई कर रहा है? नहीं कर रहा। इसका मतलब क्या, जो हमने रूल बनाया, हमने कोडिंग करी, ये कर दी हमने बिल्कुल गलत, हमने इसको बना दिया इन्फिनिटी तक, जबकि हमारा ये सिक्स बाई सेवन तक। अच्छा सर, अब इसका क्या सॉल्यूशन निकलेगा? ठीक है बच्चों, अभी बताते हैं कैसे निकलेगा। अब आपको क्या करना है, जब आप ये रूल बना रहे थे तो इसमें एक चीज और ऐड कर दो, एंड लिख दो, एंड क्या करो, एन की एक रेंज लिख दो कि भैया एन क्या है। हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि जो एन है क्या है, सिक्स है, ठीक, एन जो है हमारा वन के इक्वल है और वन से ग्रेटर है, और यहाँ पे क्या लिखा, सिक्स के इक्वल है और सिक्स से कम है, ठीक है। और एन की ये रेंज होगी, ये नेचुरल नंबर से बिलोंग करता है। It means इसके बीच में फ्रैक्शनल वैल्यू भी आती है, बट ये फ्रैक्शनल वैल्यू नहीं आएंगी, क्यों? क्योंकि एन जो है वो नेचुरल नंबर से बिलोंग करता है। तो वैल्यूज हुई मेरी वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। अब एक बार चेक करो, सबसे लास्ट वाली इसकी रख के देखो, सिक्स आ रहा है। अगर मैं सिक्स रखता हूँ इसमें तो क्या आएगा मेरे पास, सिक्स बाई सेवन आएगा। लाई कर रहा है, बिल्कुल सर, बिल्कुल लाई कर रहा है, ठीक। इसके बाद तो वैल्यू है ही नहीं। अब फर्स्ट वाली वन आ रहा है, ठीक है, वन रख के देखो तो क्या आ रहा है, वन बाई टू आ रहा है, ठीक है। इसके बीच में बाकी वैल्यूज आ जाएंगी, सारी के सारे एलिमेंट हमारे मैच कर जाएंगे, ठीक है। तो it means हमारा रूल एकदम करेक्ट बना। क्लियर हुआ? ठीक है सर, इसे नोट करो। अभी के अभी हम एक प्रैक्टिस करेंगे अब एक्सरसाइज 1.1 की, ठीक। इससे हमारे क्या होंगे?